भैया जी पसीकर आ गया है जेब्रोनिक्स दा जेब 9900 इसको खोलना सबसे बड़ा काम है यार। सर जी थोड़ा हाथ ला दो, इतनी बॉडी बनाई है तुसी। पैंतीस हज़ार की टेबल का कुछ तो फ़ायदा हो। और भाई ये जो HomeTheatreSystem है ना 725 वॉट के आउटपुट के साथ आता है। मतलब जेब्रोनिक्स भी कह रहा होम को बनाओ होम थिएटर, घर में ही मूवी गाने सब पड़ोसी दुखी कर दो। देखते हैं कैसी आवाज़ निकाल के देता है स्पीकर ये। आराम से थोड़ा टेबल की तरफ़ कर, नीचे की। ओ भाई बहुत मोटा खर्चा कर रहा है जेब्रोनिक्स। इधर जाह्नवी कपूर और इधर स्पीकर लगाया हूँ माँ। और भाई साहब यहाँ तामझाम देख रहे हो, माइक डाल रखा है, दो दो एक स्पीकर है, एक ये बार है, दो वूफर है, एक रिमोट। और इधर भैया डॉल्बी डाल्बी और डीटीएस दुनिया भर के सर्टिफिकेशन। इस थैले के अंदर HDMI cable, power cord, remote और एक ऑक्स केबल और थोड़ी बहुत अटैचमेंट है वॉल माउंट वगैरह करने के लिए। एक यहाँ पे हमारे को अडेप्टर मिल जाएगा। वही एक और अडेप्टर गलत तरीके से। ये एक सैटेलाइट स्पीकर हो गया हमारा जो सराउंड वराउंड क्रिएट करेगा। ये एक और सैटेलाइट स्पीकर है। और यहाँ पे क्या है, ओहो वॉल माउंट। और यहाँ आ जाएगी हमारी प्यार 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 हमारी बार। ओहो <laughs> ये मैंने फिर गलत तरीके से खोल दिया आज।
Well done.
भाई साहब बहुत सामान है इसके अंदर तो। वो कह रहे हैं ना भाई साहब ये होली आने वाली है तो रंग बरसे भीगे चुनर वाली फुल बेस के साथ। देखो भाई साहब ऐसा है, इतने बड़े तामझाम के लिए इसको पूरा Setup करना पड़ेगा रूम में, जिससे प्रॉपर आउटपुट मिलेगा। लेकिन हम फर्स्ट इंप्रेशन जरूर देखेंगे कि अगर हम ऐसी चला दें लग के तो कैसी आवाज़ आएगी। 725 वाट बूम बाम। कैंची है हमारे स्टूडियो में? कह रहा कैंची चलाई तार में लग गई तो। भाई साहब पता नहीं कौन से मोमेंट पे ये मिला आदमी मुझे। मैंने कैंची मांगी कंघी ला के दे रहा भाई। ये खुलेगा, आहा ए, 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 एक और, एक और भैया, एक और, हम्म, एक और, एक और भैया, एक और यहाँ भी है। भाई लुक देख रहा बाहर की क्या सेक्सी लग रही है। पर लेकिन इसके लिए ना स्पीकर को चलाने के लिए आपको डेडिकेटेड एक एक्सटेंशन बोर्ड खरीदना पड़ेगा। इनको एक्सटेंशन बोर्ड डब्बे में देना चाहिए था। वैसे ठीक है, पिछली बार HomeTheatreSystem रिव्यू किया था, उसमें क्या था, एक सैटेलाइट स्पीकर से दूसरे सैटेलाइट स्पीकर में तार जा रही थी, तो हमने उसमें यही बोला था कि अलग अलग होती बढ़िया होता। इस बार वो अलग अलग है। सोचिए स्पीकर बोल दे the Bluetooth device is ready to pair, connected successfully, बस वहीं पर डब्बा पैक कर दूँगा मैं इसका। ओहो कनेक्टेड, मोमेंट ऑफ ट्रूथ। एक बार सब जरा शांति करने क्या जरूरत है, गाने चलेंगे शांति पैसी पहली पहली हो जाएगी। गाना बता यार बाली को बढ़िया सा।
छलकने न दूँगा।
ओहो भैया ये तो जबरदस्त मामला हो गया
शीशे।
भाई। वाइब्रेशन देख रहा तू टेबल में कैसे हो रही भाई। देखो अभी क्या है ना, अभी स्पीकर हमने सारे ना एक ही जगह रख दिए, ये सैटेलाइट वाले भी, ये सब वूफर भी, ये बार भी, तो सारी आवाज ना एक ही तरफ से आ रही है। इसका मैं पूरा Setup बनाता हूँ अपने स्टूडियो के अंदर कि इधर बार लगाएँगे, इधर सैटेलाइट लगाएँगे, पूरा जो 5.1 चैनल SurroundSound का जो Experience है वो लेंगे इससे, और फिर आपके साथ Experience शेयर करेंगे अगले ही शॉट में।
A few moments later.
भाई ये जो स्पीकर है ना, इसको पिछले लगभग एक हफ्ते से यूज कर रहे हैं हम and experience one of the best speaker experience मेरे चैनल का अभी तक मेरे को हुआ है। मतलब जितना मैंने टेस्ट करे हैं, ऑब्वियसली इससे ऊपर वाले भी हैं मार्केट में, लेकिन हमें जितना मौका मिलता है यूज करने का उसमें इसने भाई मेरा दिमाग खराब कर दिया। मेरा ही नहीं, मेरे स्टूडियो में जो इन्होंने दिन रात गाने बजा रखे हैं ना, मूवीज, Music, गेमिंग, सब में भैया कह रहे स्वाद आ गया भाई। क्योंकि जो स्पीकर है ना 5.2.4 चैनल के साथ आता है एंड जो भरपूर सराउंड Experience दे रहा है ना, सारा कुछ डिटेल में शेयर करूंगा। सबसे पहले आपको Setup दिखाता हूं कि मैंने Setup करा कैसे है इसको। तो भाई यहाँ पे हमने सबसे पहले साउंड बार Setup कर रखी है। हमारा 65 इंचेस का ना पैनासोनिक का टीवी हमने अपने स्टूडियो में लगा रखा है। एंड ये जो 65 इंचेस का टीवी, अगर इसका रिव्यू देखना हमारे चैनल पे वो भी है। इसके लेफ्ट और राइट में हमने दोनों सबवूफर लगा रखे हैं ताकि बूम बाम बेस हमारे कमरे में आ जाए पूरा। और जो इसके साथ दो सैटेलाइट स्पीकर आए थे, वो एक स्पीकर हमारा इस कोने में है और दूसरा स्पीकर हमारा सैटेलाइट वाला इस कोने में है। तो बेसिकली जब इसमें हम Experience करते हैं ना यहाँ पे बैठ के, तो यहाँ से सैटेलाइट स्पीकर की आवाज आ रही है और सामने से जो सराउंड Experience मिल रहा था वो बहुत जबरदस्त था। एंड एक चीज भाई मैं ऑनेस्टली बता दूं, इतने रूम के लिए तो भाई ये स्पीकर है ही नहीं, इसको नेगेटिव मत लेना, ऐसा नहीं है इस रूम के हिसाब से आप सुन नहीं सकते, लेकिन ये लिविंग एरिया या लॉबी वगैरह के हिसाब से है, क्योंकि इस रूम में जब ये बजता ना भाई सामान हिलने लगता है, कांच से आवाज आती है, टेबल पे रखा हुआ सामान हिलता है, इतनी जबरदस्त बेस है इसकी। आओ डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं इसकी बिल्ड और Design से। यहाँ पे जो हमारी साउंड बार है बढ़िया क्वालिटी के साथ आती है, टॉप पे हमारे को बटन मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो आयरन की मैश फ्रंट में तो है ही, यानी कि फ्रंट में स्पीकर है, प्लस टॉप पे भी आयरन मैश है, क्योंकि इस बार में हमारे को टॉप पे भी स्पीकर्स मिलते हैं। और पीछे और बॉटम से हमारे को पॉलीकार्बोनेट बिल्ड में मिलती है, ग्लॉसी फिनिश में है, तो थोड़े बहुत स्क्रैचेस वगैरह आ जाएंगे इसमें कुछ टाइम में। एंड लेफ्ट और राइट साइड में कुछ ऐसा हमारे को Design मिलता है जो काफी बढ़िया लग रहा है। एंड इसके अंदर मिलती है हमारे को आरजीबी एलईडी लाइट। एंड इसके अंदर हमारे को डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स मिलते हैं, जैसे ब्रीदिंग वाला इफेक्ट यहाँ पे हमारे को मिल जाएगा लाइट का, या स्टेबल लाइट का इफेक्ट आपको इसके ऊपर Setup करना हो। और ये जो आरजीबी एलईडी है ना, ये मतलब ऐसा कोई अंधेरे में कोई ऐसा ऑरा क्रिएट नहीं करती है, कुछ भी है, बस ये इसके अंदर अगर नजर पड़ती है तो अच्छी लगती है। वैसे इसका मेरे को कोई ऐसा काम नहीं लगा। एंड then आ जाते हैं हमारे दोनों सबवूफर। यहाँ पे हमारे को पूरी की पूरी वुडन बिल्ड मिलती है एंड साइड में हमारे को क्लॉथ की मैश मिल जाएगी और पीछे हमारा इसका बेस रेडिएटर है जहां से इसकी हवा निकलती है और ऐसे बूम बूम मामला होता है। बेस के मामले में बहुत ही जबरदस्त है, आगे बताऊंगा आपको सारी चीजें डिटेल में। एंड यहाँ पे जो हमारा मेन सबवूफर है उसके अंदर पावर कॉर्ड अटैच्ड है, जो मेरे को उम्मीद थी डिटैचेबल वाली होनी चाहिए थी, क्योंकि डिटैचेबल वाली में ऐसा होता है ना, कभी पावर कॉर्ड खराब हो जाए, कोई चूहा काट जाए, कुछ है, बंदा लगा सकता है दूसरी। एंड यहाँ पर जो दूसरा सबवूफर है उसके अंदर से हमारे को कुछ पतली सी वायर मिलेगी जो हम मेन सबवूफर से कनेक्ट कर सकते हैं, जिससे दोनों एक साथ एकदम बढ़िया बूम बाम बेस फेंकेंगे। एंड फिर आ जाते हैं हमारे सैटेलाइट स्पीकर। इसके अंदर मेरे को एक चीज अच्छी लगी, थोड़े दिन पहले हमने जेब्रोनिक्स का एक स्पीकर रिव्यू किया था, उसके अंदर सैटेलाइट स्पीकर ना एक से दूसरा कनेक्ट करना पड़ रहा था। इसके केस में ऐसा नहीं है, दोनों सैटेलाइट स्पीकर्स डिफरेंट है, इनके साथ इनके डिफरेंट अडेप्टर्स हैं, तो यहाँ पे आपस में जोड़ने का कोई चक्कर ही नहीं है, वायरलेसली कनेक्ट होते हैं आपके सिस्टम से, प्लस आपस में तो अलग अलग आप अपने कमरे में रखोगे तो एक किसी कोने में रखा है, एक दूसरे कोने में रखा है, वायर का झंझट नहीं होगा, उनका कनेक्शन आप वहीं पे कर सकते हो। एंड अडेप्टर जो है डिटैचेबल वायर के साथ, अगले दिन अडेप्टर खराब हो जाए तो नॉर्मली आप मार्केट में खरीद सकते हो।
ये एक मेरे को अच्छी चीज लगी। एंड यस, जो इसकी साउंड बार है उसके अंदर भी हमारे को डिटैचेबल पावर कॉर्ड मिलते हैं, जो कि एक अच्छी चीज है। और इस HomeTheatreSystem के साथ हमारे को एक रिमोट मिल जाएगा और एक कैरियो के माइक्रोफोन मिल जाएगा। रिमोट से मेरी एक शिकायत है, इसकी जो एक्स्ट्रा सेटिंग्स है ना, लाइक बेस की, ट्रेबल की, या कोई भी हम एको सराउंड वगैरह होता है, उसके डेडिकेटेड अलग बटन नहीं है जैसे जेब्रोनिक्स के और स्पीकर्स के साथ होते हैं। यहाँ पे जो पर्पल वाला Setup है ना नीचे, तो उसमें सेटिंग का आइकन है, उससे हमारे जो मिनी एलईडी डिस्प्ले स्पीकर की उस पे बेस, एको, ट्रेबल वो सारी चीजें चेंज होती है। उसके बाद इस प्लस माइनस से हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं। एंड यस, यहाँ पे हमारे को Mic मिल जाता है स्पीकर के साथ। और भाई कैरियो के Mic के भी अपनी अलग अलग फीचर्स है। यहाँ पे हम एको सेट कर सकते हैं, जो सराउंड इफेक्ट आता है एकदम हेलो चेक पूरा एकदम शादी वाला इफेक्ट आपको करना हो। एंड इसके अंदर हमारे को ना एक वोकल वाला ऑप्शन भी मिलता है, जो स्पीकर के अंदर अगर आप उसको ऑन करोगे ना, आपका बैकग्राउंड Music बजता है और वोकल काफी ज्यादा फेड आउट हो जाते हैं। पूरे नहीं होते जैसे सॉफ्टवेयर बेस्ड होता है, लेकिन इसके अंदर अपना ही कुछ सिस्टम है, काफी हद तक हो जाता है। तो आपकी कोई पार्टी वार्टी चल रही है, किसी को गाने का मन है और भाई उसको बैकग्राउंड Music चाहिए, अलग से डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, गाना चलाओ, वोकल्स वाला फीचर ऑन कर दो और कैरियोके में फुल माहौल बनाओ पार्टी में। ये चीज मेरे को बढ़िया लगी। एंड जो कैरियोके Mic है ये हमारा सेल से चलता है, डबल ए बैटरीज आपको इसके अंदर दो लगानी पड़ेंगी। एंड इसके ऊपर भी एक छोटी सी स्क्रीन है जिसके ऊपर हमारा चैनल दिखा रहा है, एक ही चैनल है जिससे हमारा ये कनेक्टेड है स्पीकर के साथ, और बैटरी बैकअप भी दिखा रहा है उसके ऊपर ना, तो उससे आप जज कर पाओगे कि सेल की कितनी बैटरी चार्ज है कितनी नहीं। वैसे रिचार्जेबल वाला होता तो ज्यादा बढ़िया होता। और ये जो साउंड बार है हमारी, ये वॉल माउंटेबल है, आप इसको वॉल वगैरह पे अगर माउंट करना तो कर पाओगे अपने Setup के हिसाब से। हमने तो जैसे टेबल पे लगा रखी है। एंड इसके अंदर हमारे को एलईडी डिस्प्ले मिलती है जिसके अंदर आपको इनपुट आप चेक कर सकते हो, वॉल्यूम कम ज्यादा आप कर रहे हो वो सब आपको दिख जाएगी। और मिनी एलईडी डिस्प्ले हर एक स्पीकर के अंदर मेरे हिसाब से होनी चाहिए। जितने भी ये वायरलेस मल्टी फंक्शनल स्पीकर होते हैं ना भाई, एचडीएमआई से भी चल रहे हैं, ब्लूटूथ से भी चल रहे हैं, ऑक्स से भी चल रहा है, तो बंदा समझ पाता है एलईडी डिस्प्ले देख के। एंड अगर स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं, ये स्पीकर ब्लूटूथ वर्जन 5.3 के साथ आते हैं। ब्लूटूथ के थ्रू आप किसी भी डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हो एंड ब्लूटूथ के थ्रू लेटेंसी वाला कोई ऐसा सीन नहीं है। अगर लेटेस्ट वाली किसी भी टीवी या स्मार्टफोन से आप कनेक्ट कर रहे हो, मतलब साउंड के अंदर ऐसा कोई डिले वगैरह आपको नहीं मिलेगा। और भाई अगर टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं स्पीकर्स की, मैक्सिमम 725 वॉट का आउटपुट है। अब तुम कहोगे भाई साहब कैसे, मैं आपको पूरी कैलकुलेशन बताता हूं। यहाँ पे जो हमारी साउंड बार है इसके अंदर हमारे को 65 वॉट के तीन स्पीकर मिलते हैं फ्रंट में एंड 55 वॉट के दो स्पीकर्स मिलते हैं टॉप पे। और साउंड बार जो फुल फीलिंग Experience देती है ना। एंड then बात करते हैं सबवूफर की, भाई 110 वॉट का एक सबवूफर का आउटपुट है और यहाँ पे दो हैं तो 220 वॉट तो इनका हो गया। एंड उसके बाद आते हैं हमारे सैटेलाइट स्पीकर। सैटेलाइट स्पीकर्स में भी फ्रंट एंड टॉप दोनों पे स्पीकर है। फ्रंट में हमारे को एक 50 वॉट का स्पीकर मिलेगा और 50 वॉट का ही टॉप पे है। ऐसे दो सैटेलाइट होगी तो हमारा टोटल 200 वॉट की सैटेलाइट्स का भी आउटपुट हो गया। इसको कुल मिला के आप 725 वॉट कर सकते हो, गणित आपके हाथ में भाई साहब। और अगर बात करते हैं छेदों की, तो यहाँ पे हमारे को HDMI ARC वाला पोर्ट मिलता है, यानी कि ऑडियो रिटर्न चैनल। अगर आप टीवी वगैरह से इसको कनेक्ट करोगे और ARC का टीवी में सपोर्ट है तो कोई ब्लूटूथ ब्लूटूथ ऑक्स का चक्कर नहीं भाई साहब, ARC से चलाओ। पीक मैक्सिमम आउटपुट अगर आपको चाहिए, बढ़िया क्वालिटी चाहिए तो ARC के थ्रू सबसे तगड़ी क्वालिटी आती है HDMI।
High definition media interface ऐसी कुछ होता है ना, हाई डेफिनेशन मल्टीमीडिया इंटरफेस, थोड़ा इधर उधर निकल गया था मैं। और यहाँ पे हमारे को एक यूएसबी का पोर्ट मिल जाएगा जिसके अंदर आप पेन ड्राइव वगैरह लगा सकते हो अगर आपको Music वगैरह सुनना हो। मैक्सिमम थर्टी टू जीबी के पेन ड्राइव ये सपोर्ट करता है। एंड उसके अलावा हमारे को थ्री पॉइंट फाइव एम जैक वाला ऑक्स पोर्ट मिल जाएगा, ऑक्स के थ्रू कोई Connectivity करनी हो ऑन the go. And आखिरी में हमारे को ऑप्टिकल इनका भी पोर्ट मिलता है। ऑप्टिकल पोर्ट के थ्रू भी हमारे को काफी चीजें कनेक्शन के लिए मिलती हैं, जैसे कुछ पुराने टीवीज हैं जिसके अंदर एचडीएमआई एआरसी का सपोर्ट नहीं होता, तो ऑप्टिकल वाले पोर्ट के थ्रू आप कनेक्ट कर सकते हो। एंड भाई अब बात कर लेते हैं साउंड Experience की, क्योंकि भाई यह होम थिएटर है तो साउंड ही सबसे ज्यादा मैटर करेगी। और साउंड अच्छी होने का रीजन क्या है, सबसे पहले टेक्निकली सुनो। यहाँ पे हमारे को DTSX का सपोर्ट मिलता है और डीटीएस के जितने सपोर्टेड फॉर्मेट्स हैं सबका सपोर्ट यहाँ पे है, जैसे high res audio, HD master audio, express या 5.1 चैनल, यानी कि आप 5.1 सराउंड वाला कोई कंटेंट देखते हो, मूवी वगैरह देखते हो, फुली Experience आपको मिलेगा। और भैया SoundSystem Zebronics का डॉल्बी का सपोर्ट भी यहाँ पे हमारे को मिलता है। एंड डॉल्बी के भी सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मेट से सपोर्ट करता है स्पीकर, जैसे DolbyAtmos, Dolby true HD, digital plus या फिर डॉल्बी मैट। एंड डीटीएस से बेटर प्रोसेसिंग डॉल्बी की है। अब तुम्हारे को थोड़ा बहुत डाउट हो रहा होगा कि क्या डीटीएस क्या डॉल्बी, मतलब इसका स्पीकर पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। बेसिकली कोई भी आपकी डिवाइस है जिससे आप अपना स्पीकर कनेक्ट कर रहे हो, फिर चाहे वो लैपटॉप होगा, आपका स्मार्टफोन होगा या फिर आपका टीवी होगा, अगर आप उस पर Music या मूवीज वगैरह एंजॉय कर रहे हो, तो हमारे डिवाइसेस जो होती है ना, जैसे मैं लैपटॉप की वीडियोस में बताता हूँ कि भाई ये डिवाइस के अंदर हमारे को DolbyAtmos का सपोर्ट मिलता है, ये जो टीवी है इसके अंदर डॉल्बी विजन, DolbyAtmos, ये सब चीजें होती है ना, ये सर्टिफिकेशन हमारे डिवाइस में भी होती है और फिर यही चीजें हमारे स्पीकर के साथ भी हैं, तभी हमारे को प्रॉपर चैनल का सपोर्ट मिलता है। जैसे DolbyAtmos वाला आपका मान लो स्पीकर हो गया, लेकिन सामने आपने इस डिवाइस को कनेक्ट कर दिया किसी ऐसी डिवाइस से जिसके अंदर DolbyAtmos का सपोर्ट नहीं है। अब उसके अंदर आप 5.1 SurroundSound वाली मूवी चला लो, Music चला लो, लेकिन वो स्पीकर में पूरा फुलर Experience नहीं आपको देगा। लेकिन अगर आपकी डिवाइस में DolbyAtmos का सपोर्ट है, स्पीकर में तो है, तो निकल के आता है पूरा तगड़ा Experience, फिर चाहे मूवीज ले लो चाहे Music ले लो। एंड ये डीटीएस और डॉल्बी में से डॉल्बी ज्यादा बेटर है, लेकिन इसके अंदर डीटीएस का सर्टिफिकेशन किस लिए है, क्योंकि ज्यादातर डिवाइस या बजट वाली डिवाइसेस के अंदर डीटीएस का सपोर्ट होता ही होता है, तो वहां पे वो बेनिफिट मिलेगा। अगर डॉल्बी वाला हिसाब किताब प्रीमियम महंगा हिसाब किताब है तो डॉल्बी का तो आपको सपोर्ट मिल ही रहा है। मतलब समझ गए ना आप, समझ गए तो कमेंट करके बताओ क्या समझे। <laughs> एंड अगर बात करते हैं साउंड क्वालिटी की, तो भैया Music हमने डिफरेंट डिफरेंट इसके ऊपर ट्राई करा, सैंपल भी अभी आगे सुनवाऊंगा, लेकिन पहले मेरे मुंह से तो सुन लो मुझे कैसा Experience मिला। प्रॉपर फुलर Experience जिसे कहते हैं ना, वो ये स्पीकर निकाल के देता है, क्योंकि सैटेलाइट स्पीकर्स हैं तो एकदम सराउंड Experience आता है रूम में, और जो उसकी बार है ना भाई वो बहुत ही भयंकर आउटपुट देती है। और बेस का तो भाई पूछो ही मत, अंधाधुन बेस है इसके अंदर। इसके अंदर वैसे आप बेस एडजस्ट भी कर सकते हो, अगर जीरो लेवल पे सुनते हैं ना तो बहुत ही मतलब बूम बाम टाइप की बेस बजती है, और अगर इसको प्लस फाइव कर देते हैं तो भैया सामान हिलने लगता है कमरे में। और ये जो प्लस फाइव वाला Experience है ना, ये उन लोगों के लिए है, जैसे मेरे स्टूडियो में एक बंदा, उसे अंधाधुनी बेस चाहिए, पता नहीं क्यों, वो उसको प्लस फाइव पे सुनना है तो वो बड़ा एंजॉय करता है। तो अगर आप बेस लवर हो, मतलब बेस नहीं तगड़े बेस लवर हो, तो ये स्पीकर आपको डेफिनेटली डिसअपॉइंट नहीं करेगा। और तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा कि जब ज्यादा बेस होती है डिवाइस में तो वो वोकल्स को या फिर हाईज को ओवरकम कर लेती है।
नहीं, इसके अंदर ऐसा नहीं है। चाहे गाने सुन लो चाहे मूवी देख लो, भैया म्यूजिक के साथ साथ जो मिड्स है ना वो बिल्कुल सेपरेटेड फील होते हैं। गाने के वोकल्स हो गए या मूवीज के डायलॉग्स हो गए, एकदम प्रॉपर सुनाई देते हैं और बेस अपनी जगह काम कर रही है। बाकी बेस के 10 एडजस्टमेंट के लेवल है, माइनस फाइव से लेके प्लस फाइव तक, तो आप आराम से उसको एडजस्ट कर सकते हो अपने कंटेंट के हिसाब से। और बात करते हैं ट्रेबल की, तो ट्रेबल यहाँ पे हमारे को क्रिस्प मिलती है, क्लियर है, हाइज एकदम बढ़िया सुनाई देते हैं, इंस्ट्रूमेंट्स बज रहे होते हैं जैसे गाने वगैरह में, बहुत बढ़िया Experience यहाँ पे हमारे को मिलता है। एंड ट्रेबल आप इसके एडजस्ट भी कर सकते हो, इसके अंदर भी हमारे को टेन एडजस्टमेंट मिलती है माइनस फाइव से प्लस फाइव तक। और बेस्ट पार्ट स्पीकर का, इतने तगड़े आउटपुट के साथ आता है, हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पे आप इसको सुनोगे ना, यूजुअली हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पे ना स्पीकर ऐसे भर भर होने शुरू हो जाते हैं कि हाँ मजा नहीं आ रहा। ये HomeTheatreSystem 100% वॉल्यूम पे भी कुछ डिस्टॉर्शन, कोई आवाज फटती नहीं है। बस एक चीज हो जाती है, 100% वॉल्यूम पे वोकल इतनी तेज हो जाते हैं कि बेस को बहुत ज्यादा वो ओवरकम कर लेते हैं। वैसे 100% वॉल्यूम पे मैं 100% श्योर हूं कि कोई स्पीकर को कोई सुन ही नहीं सकता, क्योंकि बहुत ज्यादा लाउड है। जो इसका स्वीट स्पॉट है ना वो 70, 80, 85% वॉल्यूम वाला है, जिसके अंदर बेस, ट्रेबल, मिड सब कुछ एकदम प्रॉपर सुनाई देता है। और मैं आपको रूम का बता रहा था ना, हमारा जो रूम है ना 14 बाई 12 डायमेंशन है इस रूम के, इसमें यह बहुत लाउड फील होता है। मेरे हिसाब से जो तगड़ा लॉबी एरिया या लिविंग एरिया है ना, जहां पे आपने बड़ा टीवी लगा रखा है और आप मूवी वगैरह एंजॉय करते हो, उस जगह आप इसको लगाओ तो आपको और ज्यादा मजा आएगा, क्योंकि ऑडियो को ट्रेवल करने के लिए भी ज्यादा जगह चाहिए ना। यहाँ पे तो ऐसा लग रहा है बस अटक गई है और सुनो भैया मुझे, तो सर दर्द होने लग जाता, बहुत तेज है भाई साहब। एंड अगर इसके सराउंड Experience की डेडिकेटेडली बात करूं तो ना DolbyAtmos के डेमोन्स्ट्रेशन की वीडियोस है यूट्यूब के ऊपर, हम ना वो देख रहे थे भाई, लेफ्ट राइट ऐसे चैनल इधर से उधर ट्रैवल कर रहा है, इधर से उधर ट्रैवल कर रहा है, ऐसा लग रहा था भाई सच में मूवी थिएटर के अंदर बैठे हैं। और एक ना 5.1 चैनल वाली ना डॉक्टर स्ट्रेंज की एक फुटेज है, उसके अंदर वो जो वांडा ऐसा स्पेल क्रिएट करती है ना, और वो जो स्पेल ट्रैवल होता है उसके अंदर मिरर डायमेंशन में, वो सीरियसली ऐसा फील हो रहा था रूम में इधर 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 करके हमारे साथ ही ट्रैवल हो रहा है। वो बहुत जबरदस्त Experience था। एंड अगर आप ओटीटी पे मूवीज वगैरह देखोगे, Amazon Prime, Netflix वगैरह, जिसके अंदर भी 5.1 चैनल का सपोर्ट है, डॉल्बी का सपोर्ट है, डीटीएस का सपोर्ट है, वो मूवीज देखने में बहुत मजा आता है। जैसे फास्ट एंड फ्यूरियस 8 में देख रहा था Amazon Prime पे, ओए होए जबरदस्त Experience, जैसे गाड़ियां भाग रही है लेफ्ट टू राइट, फुल आवाज आ रही है कमरे के अंदर। और सोनिक मूवी के अंदर भी 5.1 का सपोर्ट है जो प्राइम वीडियो पे ही है, उसके अंदर भी भाई जो साउंड इफेक्ट्स वगैरह है ना, मतलब काफी चीजों जैसे दौड़ता वौड़ता है वो सारी काफी सारे साउंड इफेक्ट्स आते हैं, वो भी बहुत ही बढ़िया और अच्छी तरीके से सुनाई देते हैं। एंड इसका सबसे बड़ा जो रीजन है ना, इसके जो सैटेलाइट स्पीकर हैं, इससे पहले जो हमने स्पीकर रिव्यू किया था उसके सैटेलाइट स्पीकर में इतना दम नहीं था, मतलब वो जो सराउंड Experience तो क्रिएट कर पा रहे थे, लेकिन मुझे उस टाइम पे वो बढ़िया लग रहे थे। लेकिन अब जब मैं इनको सुन चुका हूं ना, मैं दूसरे वाला सुनता हूं तो मुझे लगता है कि नहीं वो कमी है, ये कर रहा है बिल्कुल 100% मामला। और उसका सबसे बड़ा रीजन है कि सैटेलाइट स्पीकर के अंदर भी दो स्पीकर हैं, तो वहां से वो जो आउटपुट फेंक रहे हैं ना वो बहुत जबरदस्त है। 100 वॉट का आउटपुट भाई सैटेलाइट स्पीकर में कम थोड़ी होता है। एंड मेनली अगर बात करते हैं गेमिंग की, HomeTheatreSystem लगाते तगड़े रूम में तो गेमिंग करनी तो बनती है। PS5 हो गया या एक्सबॉक्स हो गया, दोनों के अंदर हमारे को डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट मिलता है। PlayStation 5 लगा के मैं गेमिंग करके देख रहा था, ओए होए क्या बढ़िया Experience मिलता है, मतलब ऐसा लगता है कि एकदम थिएटर में बैठ गए हैं और अपने सामने गेमिंग चल रही है बढ़िया बड़ी स्क्रीन पे। हमने बड़ी स्क्रीन लगा रखी है इसलिए बड़ी स्क्रीन पे बोल रहा हूँ। एंड गेमिंग के अंदर भी वही मूवीज वाला Experience ही होता है, लाइक डायलॉग्स होते हैं, बैकग्राउंड म्यूजिक होता है, एंड ओवरऑल गेमिंग के अंदर भी नो डिसअपॉइंटमेंट, मतलब सीरियसली नो डिसअपॉइंटमेंट।
ਅੰਬਰਾਂ ਤੋਂ ਆਈ ਹੂਰ ਪਰੀਏ ਨੀ ਧਰ।
ਬੜੇ ਕੰਡੇ ਕੱਢਿਆ ਬਿਨਾਂ ਸੋਚੀ ਨੀ ਮੈਂ ਕੱਲਾ ਕੌਣ ਦੇ ਦਰਦ ਮਿਟਾਵਣ ਯਾਰਾਂ ਨਾ ਜਾ ਸਰਕਾਰ ਦੋ ਖੋਗਾ ਚਾਰ बीस काली गाड़ी सौ।
सो भाई ये था इसका पूरा review Zebronics Juke Bar double nine double zero and मैं आपको बता रहा था इन सारी चीजें, आवाज वोज ये सब चीजें ये अच्छे खासे प्राइस के साथ आती है। थर्टी थ्री थाउजेंड का ये HomeTheatreSystem आपको मिलेगा। एंड अगर आपका इतना बजट है और आप एक तगड़ा Experience चाहते हो घर में, मतलब अपने प्राइस के हिसाब से ऑब्वियसली काफी सही आउटपुट के साथ ही आता है। और थोड़े दिन पहले इनकी जूक बार नाइन फाइव फाइव जीरो हमने रिव्यू करी थी, जो आज की डेट में ट्वेंटी टू थाउजेंड के आसपास की चल रही है। वो फाइव पॉइंट टू वाली साउंड बार है, जैसे कि वो कम प्राइस के साथ आती है, तो इसके सामने भाई वो फीकी लगी मेरे को। ये बहुत ही ज्यादा और बहुत ही नेक्स्ट लेवल Experience लगा, मतलब होम को होम थिएटर बन गया, मतलब होम में ही बना लेंगे होम थिएटर। एंड इसके अंदर हमारे को 5.2.4 चैनल का सिस्टम मिलता है। जैसे मैंने आपको बताया, एक के अंदर भाई फ्रंट में भी स्पीकर है, टॉप में भी है, सैटेलाइट में भी दो दो स्पीकर है, तो उस हिसाब से चैनल डिवाइडेड है ये। और मेरे चैनल का ये ऐसा SoundSystem है जो इतना ज्यादा आउटपुट के साथ आता है, मैंने और कोई रिव्यू नहीं कर रखा, तो कोई कंपेरिजन वगैरह मैं आपको दे नहीं पाऊंगा। हाँ, फ्यूचर में कोई आता है तो डेफिनेटली हम चीजों को कंपेयर कर पाएंगे और ज्यादा Experience हमारे को भी हो जाएगा, तो आपको क्लियर कट चीजें बता पाऊंगा। बाकी आपके क्या थॉट्स है इस SoundSystem के बारे में मेरे को कमेंट करके बताना। आप कोई ज़ेब्रोनिक्स का HomeTheatreSystem यूज कर रहे हो, उसका Experience कैसा है वो भी बता सकते हो। एंड भैया होली आ रही है, आईपीएल आ रहा है और भैया चाहिए बढ़िया सिस्टम घर में, तो आप इसको कंसीडर करके चल सकते हो। एकदम आपको कोई डिसअपॉइंटमेंट नहीं होगी साउंड क्वालिटी के मामले में। बाकी पसंद आई वीडियो लाइक मार देना, पहली बार आओ सब्सक्राइब, एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए bye.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.